अभिनेत्री कंगना रनौट के खिलाफ हरियाणा के गुरुग्राम में देशद्रोह की शिकायत दर्ज हो चुकी है। उन पर आरोप है कि आरक्षण को कोसते हुए कंगना ने संविधान का ही अपमान कर दिया। जय भीम, मैं हूं सुमित चौहान और मेरे साथ सुनिए कंगना रनौत विवाद की पूरी कहानी। दरअसल कंगना रनौत और जाति का ये सारा विवाद एक किताब के बारे में किए गए ट्वीट से शुरू हुआ था, जबकि बात किताब पर होनी चाहिए थी। जैसा कि कहा जाता है कि लोग खत यानी चिट्ठी देखकर मजमून यानी अंदर क्या है ये पढ़ लेते हैं, वैसा ही अफ्रीकन अमेरिकन पत्रकार और लेखक इसाबेल विल्कर्सन की किताब Caste the origins of our discontents के बारे में भारत में हो रहा है। इस चर्चा के केंद्र में किताब नहीं, एक ट्वीट है। ट्वीट में सिर्फ ये लिखा गया था कि इस किताब की दुनिया में काफी चर्चा हो रही है, लेकिन भारत में इसे लेकर चुप्पी है। इस ट्वीट में जाति व्यवस्था के पक्ष या विपक्ष में कोई टिप्पणी नहीं की गई थी। इस ट्वीट में आरक्षण शब्द का जिक्र तक नहीं है। लेकिन हिंदी फिल्मों की कलाकार कंगना रनौत ने तय किया कि इस ट्वीट को लेकर बात किताब पर या जाति की समस्या पर नहीं, बल्कि आरक्षण के बारे में करनी है। उन टिप्पणियों को कंगना रनौत के ट्विटर हैंडल पर जाकर देखा जा सकता है। इन ट्वीट्स में कंगना ने मुख्य रूप से 6 विचार रखे हैं। नंबर 1, आधुनिक भारत में जातिवाद खत्म हो गया है, छोटे शहरों में जातिवाद नहीं है। नंबर 2, जातिवाद की समस्या अगर बनी हुई है तो इसकी वजह आरक्षण है, जिसका प्रावधान संविधान की वजह से है। नंबर 3, आरक्षण की व्यवस्था मेरिट और ज्ञान के खिलाफ है और इसकी वजह से भारत का श्रेष्ठ ज्ञान अमेरिका चला जा रहा है। नंबर 4, Reservation भाई भतीजावाद का ही दूसरा रूप है। नंबर 5, अमीर लोग जो ऑडी कार चलाते हैं उनके बच्चे भी Reservation का लाभ उठा रहे हैं। नंबर 6, जाति का संबंध किसी की पहचान से नहीं, ये व्यक्ति के गुण पर निर्भर है। लेकिन जाति पर चलने वाली किसी भी चर्चा को आरक्षण तक सीमित कर देना और जाति के कारण कुछ जातियों को मिलने वाले विशेषाधिकारों और बाकी जातियों के साथ जाति के आधार पर होने वाले उत्पीड़न, भेदभाव और भारत की विभिन्न संस्थाओं में सवर्ण जातियों के बेहिसाब वर्चस्व पर बात न करना वो रणनीति है जिस पर सवर्ण जातियों के बुद्धिजीवी से लेकर आम लोगों तक अक्सर अमल करते हैं। जाति को लेकर सिर्फ आरक्षण की चर्चा करने की ट्रेनिंग सवर्ण परिवारों में अक्सर बचपन में ही दे दी जाती है। ऐसे बच्चों और बच्चियों के लिए समस्या जातिवाद नहीं, आरक्षण है, जबकि राष्ट्र निर्माताओं ने संविधान में आरक्षण का प्रावधान जाति समस्या के इलाज के तौर पर इसलिए किया है ताकि तमाम समुदायों, खासकर सामाजिक रूप से वंचित समुदायों को राजकाज में हिस्सेदारी देकर उन्हें राष्ट्र निर्माण का हिस्सा बनाया जा सके। ऐसे बच्चे जब जाति की बात आने पर फौरन आरक्षण की बात करने लगते हैं और सारी समस्याओं की जड़ इसे ही बताने लगते हैं, तो दरअसल वे अपनी जानकारी में कोई झूठ नहीं बोल रहे होते। दरअसल इस मसले पर उनको सिर्फ यही तर्क सिखाया जाता है। सिखाने वालों में माता पिता, रिश्तेदार, दोस्त आदि सब लोग शामिल हैं, जो भारतीय स्थितियों में अक्सर अपनी ही जाति या अपने ही जाति समूह के होते हैं। दरअसल कंगना रनौत जाति के बारे में जो बोल रही हैं वो इस मायने में सच है कि इसके अलावा कोई सच उनको आज तक किसी ने बताया ही नहीं है।
ऐसे लोगों का अक्सर तर्क होता है कि जाति तो हमने नहीं बनाई है, ना मेरे बाप दादा ने बनाई है, और हम या मेरा परिवार ना तो दलितों का बलात्कार करता है, ना उनके साथ छुआछूत करता है। ये तो वो बहुत पुरानी चीज़ है, इसलिए वर्तमान पीढ़ी को जिम्मेदार ठहराना या उनसे रोजगार और नौकरियों के अवसर छीनकर किसी और जाति को दे देना कहाँ तक सही है। देश के तमाम अवसरों और नौकरियों पर अपना अधिकार मानना दरअसल एक सवर्ण ग्रंथि है, जिसकी वजह से सवर्ण समुदाय खुद को ज्यादा प्रतिभाशाली और मेरिट वाला मानता है और आरक्षण के खिलाफ खड़ा हो जाता है। ये तब है जबकि भारत की ज़्यादातर संस्थाओं जैसे उच्च न्यायपालिका, नौकरशाही, कॉरपोरेट जगत, मीडिया, कला और फिल्म आदि क्षेत्रों में अतिशय सवर्ण वर्चस्व पहले से है और इस बारे में आंकड़े मौजूद हैं। अब एक बार फिर उस किताब की बात जहां से ये बहस शुरू हुई है। मेरा मानना है कि अगर कंगना रनौत ने इसाबेल विल्कर्सन की किताब पढ़ी होती तो जाति के बारे में वे इस तरह से बात शायद न कर पाती। विल्कर्सन की किताब दरअसल सिर्फ भारतीय जाति व्यवस्था के बारे में नहीं है, उनका मुख्य उद्देश्य अमेरिकी नस्लवाद को समझने का एक नया नजरिया विकसित करना है। और उस क्रम में वे बताती हैं कि अमेरिकी नस्लवाद को जातिवाद और जाति व्यवस्था के नजरिए से बेहतर समझा जा सकता है। वे एक पुरानी इमारत का उदाहरण देते हुए अमेरिकी नस्लवाद की व्याख्या करती हैं और कहती हैं, पहली नज़र में ये घर ठीक ठाक नजर आता है, लेकिन जब इंफ्रारेड तकनीक से घर की जांच की जाती है तो उसमें कई तरह की छिपी दरारें और टूट फूट नजर आती है। ये घर अब यहाँ रहने वालों के लिए सुरक्षित नहीं है, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि ये घर इस हाल में कैसे पहुंचा, इसमें मेरा कोई लेना देना नहीं है, मैं अतीत में किए गए अपराध या पाप के लिए कैसे जिम्मेदार हूँ। वे ये भूल रहे हैं कि ये घर बुरी हालत में है और इसकी हालत लगातार खराब हो रही है। यहाँ रह रहे सभी लोगों को इसकी मरम्मत में जुटना चाहिए। भारत में Reservation या वंचित तबकों के लिए चलाई जा रही योजनाओं के जरिए इस इमारत की मरम्मत का काम चल रहा है। कितनी मरम्मत हो पाई इसका आकलन अभी होना है, लेकिन ये कहकर कि आरक्षण से जाति व्यवस्था अब तक कमजोर नहीं हुई, मरम्मत के काम को रोक देने के समान होगा। दरअसल जाति व्यवस्था की विशेषता ये है कि हमेशा नजर नहीं आती। ये एक अदृश्य विशेषाधिकारों का झोला है, जिसमें से मौका देखकर कोई चीज निकालकर सवर्ण लोग इस्तेमाल कर लेते हैं और बाकी समय में ऐसा आभास दिलाते हैं कि मानो ऐसा कोई झोला उनके पास है ही नहीं। विल्किरसन बताती हैं कि जाति भाषा नहीं, उसका व्याकरण यानी ग्रामर है। यह हमें तभी सिखा दी जाती है जब हम बच्चे होते हैं। हो सकता है कि हमने व्याकरण की अलग से कोई किताब ना पढ़ी हो, लेकिन व्याकरण पढ़े बगैर भी बच्चे बोलना सीख जाते हैं और उन्हें पता होता है कि किस शब्द के बाद क्या और कैसे बोलकर बातचीत करनी है। हम बोलते वक्त व्याकरण के बारे में सोचते तक नहीं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमें व्याकरण नहीं आता। यही बात जाति व्यवस्था के बारे में भी लागू होती है।
ये होती सब जगह है, लेकिन इसका होना अक्सर नजर नहीं आता। ऐसे विशेषाधिकार अमेरिका में श्वेत लोगों को हासिल हैं, जिनके बारे में नारीवादी लेखिका पैगी मैकिंटोश ने पूरी थीसिस लिखी है कि किस तरह से श्वेत लोगों के पास विशेषाधिकारों की एक पोटली होती है जिसका वे जब चाहें इस्तेमाल कर लेते हैं। हालांकि भारत में सवर्ण जातियों की विशेषाधिकारों की पोटली अमेरिका की तरह अदृश्य नहीं है। भारत में जातिवाद का अक्सर बेहद क्रूर और हिंसक तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन खासकर विदेशों में बसे भारतीय और महानगरों में बसे लोग जाति को बारीक तरीके से अपने पक्ष में इस्तेमाल करते हैं। ऐसा कई बार अनजाने में किया जाता है, जिसकी वजह से सवर्णों में कई बार जातिवाद को लेकर कोई अपराध बोध भी नहीं होता। विल्किरसन बताती हैं कि जाति का छिपा होना इसे ज्यादा खतरनाक और टिकाऊ बनाती है। वे कहती हैं कि नस्ल अगर चमड़ी है तो जाति हड्डी है। ये हमारे बीच के फर्क का आधार तत्व है। इसकी वजह से ही भेदभाव वाली व्यवस्था खड़ी है। ये हवा की तरह है, जब इसकी रफ्तार ज्यादा हो तो ये आपको उड़ा ले जा सकती है, लेकिन सामान्य स्थितियों में ये होती तो है लेकिन नजर नहीं आती। मिसाल के तौर पर जब भी कंगना को जरूरत पड़ी तो उन्होंने अपनी जाति राजपूत की पहचान का इस्तेमाल कर लिया और बाकी समय में वे जाति मुक्त या सिर्फ भारतीय बन जाती हैं। करणी सेना ने मणिकर्णिका फिल्म रिलीज होने के समय जब विरोध किया तो कंगना ने अपनी राजपूत जाति को आगे कर दिया। अब वे कहती हैं कि वे सिर्फ भारतीय हैं। सवर्ण समुदाय जाति का ऐसा सेलेक्टिव इस्तेमाल करता रहता है। मिसाल के तौर पर लगभग हर सवर्ण बुद्धिजीवी ने 2010 से 2011 में जाति जनगणना का विरोध किया या लगभग हर सवर्ण ने 2019 में सवर्ण आरक्षण का समर्थन किया और फिर वे आसानी से जाति मुक्त और सिर्फ भारतीय बन गए और कहने लगे कि जाति तो अब बीते दौर की बात है। दरअसल सुविधा के अनुसार जाति मुक्त हो जाना सवर्णों के लिए ही मुमकिन है। सतीश देशपांडे सवर्णों की सुविधा का जिक्र करते हुए कहते हैं कि सवर्ण जातियों के लोग अपने विशेषाधिकार को जाति मुक्त बता पाते हैं, लेकिन वंचित समुदाय के लोगों को अपनी जाति की पहचान को सामने लाना पड़ता है। इस वजह से जब भी जाति की बात होती है तो उसका मतलब वंचित जातियों से लगाया जाता है। इसलिए बाकी जातियों के लोगों को SC, ST या OBC category के अंदर रखा जाता है और सवर्ण जातियां जनरल Caste बन जाती हैं। विल्किरसन बताती हैं कि जाति चुपचाप काम करती है। ये कठपुतली का खेल दिखाने वाले उस कलाकार की तरह है जो पर्दे के पीछे रहकर कठपुतलियों को नचाता है। यह उस दवा की तरह है जो हमारी नसों में दौड़ती है। इस वजह से अन्याय को न्याय की तरह देखा जा सकता है। ऐसा माना जाता है कि सिस्टम के चलते रहने के लिए अत्याचार तो करना पड़ता है। ये सब इसलिए ताकि वर्चस्वशाली वर्ग का दबदबा कायम रहे।
धम्म दर्शन निगम बताते हैं कि इस वजह से सवर्ण लोग उन अत्याचारों की बात नहीं करते जिनकी वजह से बाकी लोगों की जिंदगी तबाह हो जाती है। उन्हें लगता है कि हाथों से मानव मल को साफ करना एक पेशा है और सीवर में होने वाली मौतों को उसी तरह से देखा जाना चाहिए जिस तरह से अन्य कई पेशों में खतरा होता है। जाति उत्पीड़न उनके लिए एक सामान्य चीज है। दलित बहुजन राजनीति उनके लिए देश की सबसे बुरी बात है और Reservation उनके हिसाब से राष्ट्रीय संपदा की लूट है। कंगना रनौत को ये जानकर खुशी हो सकती है कि खुद को जाति मुक्त मानने वाली एक अच्छी खासी शहरी और आधुनिक जमात देश में मौजूद है। 2011 में जब जाति को जनगणना में शामिल करने का मामला सामने आया तो इस जमात ने कहा कि मेरी जाति हिंदुस्तानी। इसलिए कंगना ऐसा कहने वाली अकेली सवर्ण नहीं है। ये लेख the print पर प्रोफेसर दिलीप मंडल ने कंगना रनौट को जवाब के तौर पर लिखा था। अगर आपको ये ऑडियो बुलेटिन अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय भीम, जय भारत।
साथियों, आंबेडकरवादी पत्रकारिता करने वाले नेशनल बहुजन मीडिया को स्थापित करने में the Shudra की आर्थिक मदद करें। आप सीधे हमारे अकाउंट नंबर में मदद भेज सकते हैं। Beneficiary Name है the Shudra, account number है 2223330094689357। IFSC code है RATN0VAAPIS। ध्यान दीजिए, IFSC code में RATN के बाद 0 है, O नहीं। Bank का नाम है RBL और ब्रांच है मुंबई। आप हमें 8595794224 @paytm पर UPI के जरिए भी अमाउंट ट्रांसफर कर सकते हैं। पेटीएम, गूगल पे और फोन पे के लिए हमारा एक ही नंबर है 8595794224। जय भीम, जय भारत।